जशपुर ज़िले के आदिवासी कल्याण कार्यकर्ता जागेश्वर यादव, जिन्होंने हाशिए पर पड़े बिरहोर पहाड़ी कोरवा लोगों के स्थान के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया, इनको सामाजिक कार्य के क्षेत्र में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। उन्होंने अपने काम की जानकारी देते हुए जागेश्वर यादव ने कहा कि मैं 1980 में बिरहोर समुदाय के लिए काम करना शुरू किया। मैंने उनके जीवन स्तर को सुधारने का काम करने के लिए अपनी शिक्षा बंद कर दी।
मैं 1980 से स्वयं की प्रेरणा से बिरहोर जनजाति के विषय में बारे सेवा कार्य प्रारंभ की हूँ। उनकी स्थिति को देखकर, उनकी दीन दशा को देखते हुए मुझे बड़ा दया आई और मैंने अपना पढ़ाई लिखाई छोड़कर मैं उन समाज के लिए काम कर रहा हूँ और अभी तक करते आ रहा हूँ। और इनके लिए हर प्रकार का सुख सुविधा, पहले तो स्थायी रहने का मैं प्रेरित किया, उसके बाद स्थायी रहने के लिए और उनकी दिनचर्या आगे इनके लिए क्या किया जाए, ये सब में विचार कर हमने उनके आगे ले जाने के लिए आत्मनिर्भर बनने और समाज में इनको जोड़ने का प्रयास किया। वो बिरहोर जनजाति घुमंतु जनजाति हैं। बिरहोर या आज यहाँ तो कल वहाँ, ये घूमते रहते हैं अपन भोजन के तलाश में, जहाँ कंद मूल मिले, जहाँ उनके लिए जंगल का साधन जैसे रस्सी, गेरवा, सीका, बहंगा, ये उनके दिनचर्या का सामान है जो गांव को में लेके बेचते हैं और जो भी कनकी कोढ़ा मिलता है वो लेके वो घर वापस आते हैं। विशेषकर ये लोगों के सामने ज़्यादा रहना नहीं चाहते हैं, थोड़ा पता नहीं उनको क्या भयभीत है, हमारे गांव के सभी लोगों से थोड़ा कोसों दूर रहना चाहते हैं। इनमें एक था, जब कहीं लोग चल रहे हैं, अगर कहीं चप्पल जूता का निशान दिख जाए तो उस रास्ते को काट देंगे, दूसरे तरफ जाएंगे। ये, ये इनकी भय था पता नहीं किस कारण से। और वहाँ और जब जाएंगे तो वो एक डगाल को काटेंगे, डगाल को काट के पीछे तरफ से इसे लुढ़काते हुए चलते हैं, जिसमें कि वो जा रहे हैं उसका पाँव चिन्ह ना दिखे। इस प्रकार से ये लोग ए, जब इन लोग गांव में आते थे तो हर हमेशा गांव में आए तो कुछ रस्सी उस्सी लेके आते थे और मांगत खात हन ऐसे बोलते थे। तो इससे मैं देखता रहा हर हमेशा, और कुछ लोगों से पूछा कि भाई इनका क्या स्थिति है, तो बोले कि इन लोग स्थायी नहीं रहते हैं, ये धान का बदरा और आदमी का पीले, ये बदरा इनका स्थायी नहीं है, इनको कौन पकड़ पाएगा, कौन इनको सेवा करेगा।
और ये तो रहते भी नहीं हैं, आज यहाँ कल वहाँ ऐसे रहते हैं। और दिन में दो तीन बार तक आज यहाँ हैं तो सुबह यहाँ है तो शाम तक कहीं और दूसरे जगह ये चल देते और गांव से बाहर रहते थे, झोपड़ी बना के घास फूस का हर हमेशा गांव से बाहर जंगल किनारे, ये नदी नाला किनारे ही झोपड़ी बनाकर रहते हैं। तो इनका देखा ना तो उनके पास कोई विशेष पहनने ओढ़ने के वस्त्र भी ज़्यादा उपलब्ध नहीं था और खाने पीने के लिए उनके पास ना घर कुरिया था। वो सबको मैंने देखा तो मुझे बड़ा दुख लगा, इसीलिए मैं उनका काम शुरू किया। हाँ, बहुत परेशानी हुई। परेशानी ये हुआ, मेरे से उन लोग ज़्यादा बात करना नहीं चाहते थे, भयभीत होते थे। तो मैं उनको बड़े धीरे से बातचीत किया, फिर उनके झोपड़ी में आना जाना शुरू किया, बहुत संघर्ष किया, तब कहीं वो धीरे धीरे मेरे से बात करने लगे। इनको बहुत भयभीत होते थे लोग से। मैं सबसे इनके लिए स्थायी रहने का प्रयास कराया। फिर गांव घर से लोगों से और लोग से भी कहा कि भाई इनका घूमते हैं, इनके लिए कुछ व्यवस्था किया जाए तो ये भी हमारे जैसा जिएंगे खाएंगे, क्योंकि ये भी बाल बच्चे लेके देखिए कैसे घूम रहे हैं। ऐसा मेरे मन में आया और लोगों से चर्चा भी किया। बहुत से लोग तो मुझे बोले ये सब बेकार बात कर रहे हो, इनको तुम नहीं कुछ कर नहीं सकते हो, ये रहेंगे भी नहीं। मैंने प्रण किया कि एक ना एक दिन ये बैठेंगे और इनका विकास होगा। मैं जब तक इनका अच्छे से लाइन में नहीं लाऊंगा तब तक मैं घर से बाहर रहूंगा और इन्हीं के साथ रहूंगा, पढ़ाई लिखाई छोड़ दूंगा। मैं प्रण करके कहा और बहुत लोगों ने समझाया भी कि आप थोड़ा पढ़ो, कुछ काम करोगे, गरीब घर के हो। मैंने नहीं करूँगा, ये हमारे भाई ऐसे दुखी हैं तो मैं इन्हीं का सेवा करूँगा। नहीं, बहुत विरोध किए, बहुत प्रयास, गाली गलौज दिए कि भाई तुम घर छोड़ रहे हो, काम धाम छोड़ दे रहे हो और कैसे हम लोग जिएंगे, और तुमको पढ़ने बोले तो पढ़े भी नहीं। तो ऐसे बहुत थोड़ा घर से परेशानी ज़रूर बोले काम नहीं करने के कारण। तो जाता हूँ तो करीब एक महीना दो महीना तक बाहर तरफ उन्हीं के बीच में रहना, उन्हीं के पास जंगल में जाकर रस्सी काटना, उनके साथ में मिलना जुलना, ताकि उनको मैंने काफ़ी प्रयास, उन्हीं के साथ झोपड़ी में सोना। आन हले सफा होड़कु थैलनते रंगैतना, नु हले बुतनतना, आबू रे हले नंगरे बुतनतना, ना आबू ओड़ा थैलनते ना आबू ओते, बिल्कुल रंगे होड़कु थैलनते। वो बोले कि हमर परंपरा ले बाप दादा ले घर कुरिया नहीं हवे, हमन रंगे होड़कु माने गरीब दुखी भूखी हवन। हाँ, ये पहले इनका विशेष तो जानवर का शिकार है, ये बंदर तो खाते थे। मुझे बड़ा अच्छा लगा कि एक आदिवासी हमारा जशपुर जिला से बना है और वो अपने आदिवासी और जशपुर के लिए तो तरक्की करेंगे। जशपुर नहीं, पूरे chattisgarh के लिए एक अपने एक किसान वर्ग के एक अपने गांव के एक व्यक्ति हैं जिन्होंने सारे दुख सुख को सभी का जानते हैं। और मुझे तो वो और अच्छा लग रहा है कि हमारे नज़दीक के होने से और हमारे बिरहोर से भी उनकी काफ़ी लगाव है, कई कार्यक्रम में आते रहते हैं और मैं उनको जहाँ जहाँ सम्मेलन होता है बिरहोर का वो आवश्यक जाते हैं। तो मुझे और अच्छा लग रहा है कि इनकी विकास तो और बहुत अच्छे आगे बढ़ेगा इनके आने से। नहीं, अभी तक तो कार्यक्रम करते हैं तो आएंगे, लेकिन अभी प्रयास कर रहे हैं कि फिर एक महासम्मेलन करने का प्रयास है।